आज शेयर कर रही हूँ बस दो चीज़ों से बना हुआ बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट सा नाश्ता। इसे आप बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं छोटी मोटी भूख लगे तो बहुत ही फटाफट से इस नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। देख पा रहे होंगे नाश्ता कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, इसके आगे ब्रेड भी आपको फीका लगेगा। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस हेल्दी और टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए सूजी। तो देखिए मैं यहाँ पे आधा कप सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप बारीक मोटा किसी भी क्वालिटी के सूजी से इस नाश्ते को बहुत आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा कप नहीं है तो किसी भी कटोरी से आप इस तरीके से सूजी को नाप करके इस नाश्ते को बहुत ही आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब सूजी को हमें पीसना होगा। इसके लिए ले रही हूँ मिक्सर का जार। सूजी को सबसे पहले मिक्सर के जार में हम डाल देंगे। सूजी को मिक्सर के जार में डालने के बाद अब दूसरी चीज़ जो हम इसमें डालेंगे वो है दही। तो आप जितना सूजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, उतना ही दही का इस्तेमाल करें, इस बात का आप ध्यान रखें। लेकिन इस रेसिपी में आप फ्रेश दही का इस्तेमाल करें, खट्टे दही से आप इस रेसिपी को बिल्कुल भी ना बनाएँ। जितना हम दही इस्तेमाल किए हैं और जितना सूजी इस्तेमाल किए हैं, सेम क्वांटिटी में हम पानी इस्तेमाल करेंगे, यानी कि आधा कप। इसी के साथ ऐड कर देंगे एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से यह नाश्ता बिल्कुल भी मीठा नहीं होगा, जिस तरीके से ब्रेड में हल्का मीठा का फ्लेवर आता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से यह नाश्ता बन जाएगा। आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को कम से कम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे तरीके से आप पीस लें। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि आप बैटर को थोड़ा सा ध्यान से देखें। देख पा रहे होंगे कितना पतला बैटर बनाया हुआ है हमने। इस तरीके से चम्मच को एक बार मिक्स करें, चम्मच में हल्की सी कोटिंग हो जानी चाहिए, इस तरीके का बैटर बना करके तैयार करें। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा यानी कि खरा जीरा। इसी के साथ ऐड कर रही हूँ आधे छोटे चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। सब्जी में मैं मैं यहाँ पे एक प्याज इस्तेमाल कर रही हूँ। एक प्याज को इस तरीके से मोटे मोटे रफली चॉप करके इस्तेमाल कर रही हूँ। आप प्याज की जगह पे टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा सा पत्ता गोभी डाल सकते हैं, आपको जो भी सब्जी खाना पसंद है उसे बारीक बारीक काट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे केवल प्याज से इस नाश्ते को बनाऊँगी। देख पा रहे होंगे प्याज डालने के बाद इन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब नाश्ते को फुला फुला स्पॉन्जी बनाने के लिए एक पिंच ऐड कर रही हूँ बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बेकिंग पाउडर से भी इस नाश्ते को बहुत आराम से बना करके आप तैयार कर सकते हैं। बैटर हमारा बन करके तैयार हो चुका है। देख पा रहे होंगे आधा कप सूजी और आधा कप दही से हम आज बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैं इस नाश्ते को शेप देने के लिए इस तरीके का कटोरी इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास जैसा भी कटोरी है उस कटोरी में इस नाश्ते को बना सकते हैं। लेकिन सबसे पहले कटोरी में थोड़ा सा तेल लगा ले ताकि नाश्ता बनने के बाद बहुत आसानी तरीके से कटोरी से बाहर निकल जाए। तो मैं यहाँ तीन नाश्ता बनाऊँगी, इसके लिए तीन कटोरी इस्तेमाल कर रही हूँ। कटोरी में सबसे पहले तेल लगा करके तैयार कर लूँगी और इसके बाद हम इसमें बैटर को फिल करेंगे। तो कटोरी में बैटर को डालते समय कटोरी में थोड़ा सा जगह छोड़ दे क्योंकि नाश्ता फूलेगा। इस तरीके से देख पा रहे होंगे तीनों कटोरी में बैटर को डाल ली हूँ। पैन में डालेंगे एक कप पानी। जैसे ही पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा इसमें कटोरी वाले नाश्ते को डाल देंगे और इसे ढक करके हाई फ्लेम पे स्टीम करेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए।
दस मिनट के अंदर में ये नाश्ता अच्छे तरीके से स्टीम हो जाता है। तो देखिए मैं इस आठ मिनट के बाद आप लोग को दिखा रही हूँ। देखिए नाश्ता अच्छे तरीके से फूल चुका है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ ताकि इसका लुक थोड़ा सा बढ़ जाए। क्योंकि नाश्ते को आज हम बहुत सिंपल तरीके से बनाए हैं, किसी भी प्रकार का तड़का नहीं लगाया है तो ऊपर से बस थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं तो इसका लुक बढ़ जाएगा। इसे ढक करके बस दो मिनट के लिए स्टीम करेंगे और देखिए दो मिनट के बाद टूथपिक ले ले या फिर चाकू ले ले, इस तरीके से डाल करके देखें टूथपिक या चाकू अच्छे तरीके से क्लीन निकले तो समझ जाइए कि नाश्ता अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है। गैस को बंद करके इसे पंखे के हवा में छोड़ देंगे पाँच से सात मिनट के लिए ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। आप नाश्ते को गरम गरम में ही कटोरी से बाहर ना निकालें, नहीं तो नाश्ता पूरी तरीके से टूट जाएगा। तो देखिए इस तरीके से ठंडा करने के बाद एक चाकू ले लें और चाकू से बस इसके किनारों को जैसे ही आप छुड़ाइएगा, बहुत ही आसानी तरीके से कटोरी से नाश्ता बाहर निकल जाएगा। देख पा रहे होंगे नाश्ता कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, एक बार ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तीनों कटोरी के नाश्ते को मैं इस तरीके से निकाल करके दिखा रही हूँ ताकि बहुत ही आसानी तरीके से आप नाश्ते को बना पाएँ। मेरे कहने पे एक बार इस नाश्ते को ज़रूर से बनाइएगा, ब्रेड खाना भूल जाएँगे, इतना ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। तो देखिए आप चाहें तो इसी तरीके से इसे खा सकते हैं, नहीं तो इसे थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए पैन में बस आधा छोटा चम्मच तेल डालें। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा एक एक नाश्ते को इसमें हम डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए दोनों तरफ़ से बस इसे हल्का सा हम सेकेंगे। ज़्यादा सेकने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे हल्का सा दोनों तरफ़ से थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे। तो देखिए इसे हम पलट देंगे और पलटने के बाद दूसरी साइड से भी अच्छे तरीके से थोड़ा सा क्रिस्पी बना करके तैयार कर लेंगे। तो आपने देखा इस नाश्ते को बनाना कितना ज़्यादा आसान है। बस सूजी और दही को घोले और बस प्याज आपको जो भी सब्ज़ी खानी पसंद है उसे डाल सकते हैं। ना ही इसमें हम बहुत सारी सब्जियाँ का इस्तेमाल किए हुए हैं और ना ही घंटों आपको इसको रेस्ट पे रखना है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप इस नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए नाश्ते को मैं अच्छे तरीके से बना करके तैयार कर ली हूँ। इसे सर्व करने के लिए हरा धनिया की चटनी बना सकते हैं या फिर टमाटो केचप के साथ भी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक नाश्ते को उठा करके तोड़ करके दिखा रही हूँ। देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट नाश्ता बना है। जिस तरीके से ब्रेड होता है ना एकदम सुपर सॉफ्ट, उसी तरीके से नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। देखिए इसके अंदर की जाली देख पा रहे होंगे कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो अगर मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। एक बार मैंने कहने पे इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।